दोस्तों, अगर आप भी YouTube and Google पे सर्च करते हैं कि Online Paise Kaise Kamaye, तो आज आपने बिल्कुल सही वीडियो पे क्लिक किया है, क्योंकि आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अपने स्मार्टफोन से ही विदाउट इन्वेस्टमेंट कैसे Online पैसे कमा सकते हैं और महीने का 25 से 30 हज़ार आसानी से कमा सकते हैं। लेकिन उसके लिए आपको क्या काम करना है, पैसे कैसे कमाने हैं और अपने बैंक अकाउंट में कैसे विड्रॉ करने हैं, कंप्लीट प्रोसेस इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं कि हमने अपने चैनल पे Online Paise Kaise Kamaye की सीरीज स्टार्ट कर दी है, क्योंकि कुछ दिन पहले मैंने आपसे कम्युनिटी पोस्ट में एक क्वेश्चन पूछा था जिसमें मैंने आपको पूछा था कि आप हमारे चैनल पे आगे फ्यूचर में कौन सी वीडियोस देखना चाहते हैं। तो 90% प्लस हमारे सब्सक्राइबर्स ने Online Paise Kaise Kamaye फुल ट्यूटोरियल वीडियोस को सेलेक्ट किया। एंड अब आपको आगे हमारे चैनल पे Online पैसे कैसे कमाने की बहुत सारी वीडियोस देखने को मिलने वाले हैं, इसलिए चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। दोस्तों, बात करते हैं आज के टॉपिक की कि आप कैसे Online पैसे कमा सकते हैं विदाउट इन्वेस्टमेंट। तो इसके लिए मैं आपको बताना चाहता हूं अमेज़न एफिलिएट प्रोग्राम के बारे में। अमेज़न एफिलिएट प्रोग्राम को ज्वाइन करने के बाद आप अपने स्मार्टफोन से ही अमेज़न के प्रोडक्ट्स को एफिलिएट करके पैसे कमा सकते हैं। सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा अमेज़न एफिलिएट प्रोग्राम को किस तरीके से आप ज्वाइन कर सकते हैं, उस पर आपको कैसे अपना अकाउंट क्रिएट करना है एंड किस तरीके से आप अमेज़न के प्रोडक्ट्स को एफिलिएट कर सकते हैं अपने मोबाइल फ़ोन से ही। तो चलिए कंप्लीट प्रोसेस मैं आपको समझाता हूं मोबाइल स्क्रीन पे ही।
Amazon dot in जैसे ही आप ये सर्च करेंगे तो आपके सामने अमेज़न के ऑफिशियल साइट का पेज ओपन हो जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पे आपको अमेज़न एफिलिएट पार्टनर बनने के लिए यहाँ पे आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करना है और नीचे यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा मेक मनी विद अस। यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा बिकम एन एफिलिएट, आपको सिंपल इस पर क्लिक करना है एंड नेक्स्ट पेज आपके सामने ओपन होगा। यहाँ पे आपको थ्री स्टेप्स देखने को मिलेंगे। सबसे पहले आपको यहाँ पे साइन अप करना है, उसके बाद आप यहाँ पे कोई भी प्रोडक्ट जो है उसका लिंक जनरेट करके प्रमोट करेंगे एंड उस लिंक पे क्लिक करके जो भी प्रोडक्ट बाय करेगा उसकी आपको कमीशंस मिलेगी और उसी से आप यहाँ पे अर्न करेंगे। दोस्तों अमेज़न के अलग-अलग प्रोडक्ट्स पे अलग-अलग कमीशंस मिलती हैं। अगर आप देखना चाहते हैं कि आपको किस प्रोडक्ट पे कितनी कमीशन मिलती है तो आप यहाँ पे नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा how do I earn in this program. आपको यहाँ पे लर्न मोर के ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पे जो है आपको पूरा डिटेल में देखने को मिल जाएगा कि किन प्रोडक्ट्स पे आपको कितनी कमीशन यहाँ पे मिलेगी। तो इस तरीके से जो है आप यहाँ पे अपनी कैटेगरी को सेलेक्ट करें और जितनी कमीशन यहाँ पे आपको देखने को मिलती है उतनी ज़्यादा आप यहाँ पे अर्निंग कर सकते हैं। तो चलिए अब यहाँ पे हम अपना अकाउंट क्रिएट करते हैं। अकाउंट क्रिएट करने के लिए यहाँ पे आपको साइन अप का ऑप्शन मिलेगा, आपको साइन अप के ऑप्शन पे क्लिक करना है।
तो आपके सामने Amazon dot in का लॉगिन पेज ओपन हो जाएगा। दोस्तों अगर आपने अमेज़न पे पहले से अपना अकाउंट क्रिएट किया हुआ है तो आप उसी ईमेल आईडी या फिर फ़ोन नंबर से एंड पासवर्ड एंटर करने के बाद साइन इन कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों अगर आपने अभी तक अमेज़न पे अपना कभी भी कोई अकाउंट क्रिएट नहीं किया है तो आपको यहाँ पे create a new Amazon account के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद अपना अकाउंट यहाँ पे क्रिएट कर लेना है। आप अपना first name, last name, email ID and create password करके अपना न्यू अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं। सो गाइस, हमारे यहाँ पे ऑलरेडी अमेज़न पे अकाउंट है तो हम यहाँ पे अपनी email ID and password enter कर लेंगे। उसके बाद साइन इन के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। नेक्स्ट पेज आपके सामने creating your Amazon associate account का पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आपको अपना अकाउंट क्रिएट करना स्टार्ट करना है। तो सबसे पहले आप यहाँ पे नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पे जो है आपको नीचे सिलेक्ट डिफरेंट एड्रेस का ऑप्शन मिलेगा। तो दोस्तों यहाँ पे जो है अगर आपका अमेजन का अकाउंट पहले से क्रिएट था, उसमें जो भी आपने अपना एड्रेस ऐड किया होगा तो वो एड्रेस जो है आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। तो अगर आप यही एड्रेस रहने देना चाहते हैं तो आप इसे यहीं पे रहने दीजिए, आपको कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन अगर आप अपना डिफरेंट कोई न्यू एड्रेस ऐड करना चाहते हैं तो आपको सेलेक्ट डिफरेंट एड्रेस के ऑप्शन पे क्लिक करना है और और यहाँ पे आपको और enter a new address below का ऑप्शन मिलेगा। तो यहाँ पे जो है सबसे पहले आपको पे नेम में अपना नेम एंटर कर देना है एंड उसके बाद आपको अपना एड्रेस लाइन वन में, एड्रेस लाइन टू में अपना एड्रेस एंटर करना है एंड उसके बाद अपनी सिटी यहाँ पे एंटर करनी है और स्टेट एंटर करनी है एंड उसके बाद आपका पोस्टल कोड एंड उसके बाद कंट्री आपको इंडिया अपनी रहने देनी है एंड उसके बाद जो है आपको यहाँ पे फ़ोन नंबर अपना एंटर कर देना है। एंड नेक्स्ट ऑप्शन आपको मिलेगा who is the main contact for this account. तो आपको यहाँ पे फर्स्ट ऑप्शन को सेलेक्ट करना है, the payee listed above. And उसके बाद आपको ऑप्शन मिलेगा for US tax purpose are you a US person. अगर आप यूएस से नहीं हैं, जैसे कि हम इंडिया से हैं, तो हम यहाँ पे नो के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे एंड उसके बाद आपको नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। नेक्स्ट पेज आपके सामने ओपन होगा और यहाँ पे आपको फर्स्ट ऑप्शन मिलेगा एंटर your website. तो दोस्तों यहाँ पे आपको अपनी वेबसाइट एंटर करनी है। तो अगर आपकी कोई भी वेबसाइट नहीं है तो आप अपने इंस्टाग्राम अकाउंट का लिंक यहाँ पे ऐड कर सकते हैं, या फिर अगर आपका फेसबुक अकाउंट है तो आप उसका लिंक भी यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। यानी कि आप अपने सोशल मीडिया अकाउंट का किसी का भी लिंक यहाँ पे ऐड कर सकते हैं, जिससे भी आप यहाँ पे अमेज़न के प्रोडक्ट्स को एफिलिएट करने वाले हैं। तो जैसे कि हम यहाँ पे यूट्यूब का लिंक जो है अपना ऐड कर देंगे। हमें अपना लिंक यहाँ पे पेस्ट करना है एंड उसके बाद ऐड के ऑप्शन पे क्लिक करना है, तो हमारा लिंक जो है वो यहाँ पे ऐड हो जाएगा। नेक्स्ट ऑप्शन आपको मिलेगा enter your mobile app URL. तो अगर आपकी मोबाइल ऐप यूआरएल कोई भी नहीं है, यानी कि आपके पास कोई भी मोबाइल ऐप नहीं है, तो आपको यहाँ पे लिंक ऐड करने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। आपको सिंपल यहाँ पे नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। नेक्स्ट ऑप्शन आपको मिलेगा प्रोफाइल का। यहाँ पे आपको सबसे पहले what is your preferred associate store ID enter करनी है। तो जिस भी नेम से जो है आप अपनी स्टोर आईडी बनाना चाहते हैं वो आपको यहाँ पे एंटर करना है, जैसा कि आपका यूज़र नेम होता है। तो जैसा कि हम यहाँ पे अपना नेम जो है वो एंटर कर देते हैं और इसी से जो है हमारी स्टोर आईडी भी क्रिएट हो जाएगी।
एंड उसके बाद your website list में जो है आपने जो भी सोशल मीडिया अकाउंट का लिंक ऐड किया होगा वो देखने को मिलेगा। उसके बाद आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पे आपको मिलेगा what are your website और मोबाइल ऐप्स अबाउट। तो जो भी आपने अपनी वेबसाइट या फिर सोशल मीडिया अकाउंट का लिंक ऐड किया है उसके बारे में आपको यहाँ पे अबाउट में लिखना है कि आप अपने सोशल मीडिया अकाउंट पे किस तरीके का कंटेंट जो है वो अपलोड करते हैं। उसके बाद आपको ऑप्शन मिलेगा कि आप अपनी वेबसाइट यानी कि आप अपने सोशल मीडिया अकाउंट पे किस कैटेगरी से रिलेटेड जो है कंटेंट अपलोड करते हैं, किस तरीके का टॉपिक रहता है, तो वो आपको यहाँ पे नीचे सेलेक्ट करना है। सबसे पहले आपको ऊपर सेलेक्ट के ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको बहुत सारी कैटेगरीज देखने को मिल जाती हैं। तो जो भी आप यहाँ पे कैटेगरी सेलेक्ट करना चाहते हैं तो वो कैटेगरी जो है वो आप यहाँ पे सेलेक्ट कर लीजिए। जैसे कि हम यहाँ पे कंप्यूटर सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी को सेलेक्ट कर लेते हैं एंड उसके बाद आपको सेकंड वाले ऑप्शन में जो है वो अदर ही सेलेक्ट कर लेना है। एंड उसके बाद आपको ऑप्शन मिलेगा कि किस तरीके के अमेज़न के आइटम्स यानी कि प्रोडक्ट्स को आप जो है लिस्ट करेंगे अपनी वेबसाइट या फिर अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर। तो यहाँ पर जो है आपको बहुत सारी कैटेगरीज मिल जाती हैं, जैसे कि बुक्स, क्लॉथिंग, शूज़, ज्वेलरी, जो भी कैटेगरी आप सेलेक्ट करना चाहते हैं सिंपल आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर लेनी है। उसके बाद आपको ऑप्शन मिलेगा कि आपकी वेबसाइट यानी कि आपका सोशल मीडिया अकाउंट जो है वो किस टाइप का है, तो वो आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है। जैसे कि सेलेक्ट प्राइमरी टाइप में आपको क्लिक करना है और यहाँ पे जो है आपको और यहाँ पे जो है आप सोशल मीडिया पेज ग्रुप को यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं। एंड उसके बाद आपको सेलेक्ट सेकेंडरी के ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पे जो है आपको वेब ब्राउजर अदर का भी ऑप्शन मिलता है, आप यहाँ से किसी को भी सेलेक्ट कर सकते हैं। एंड उसके बाद आपको नीचे ऑप्शन मिलेगा how do you drive traffic your website की आपकी वेबसाइट यानी कि आपके सोशल मीडिया अकाउंट पे कहाँ से ट्रैफिक आता है, तो यहाँ पे जो है आपको उसे सेलेक्ट कर लेना है। जैसे कि हम एसईओ सेलेक्ट कर लेंगे, social media networks, display advertising and other को हम यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं। आप भी यहाँ पे ये सारी चीज़ें जो है वो सेलेक्ट कर सकते हैं। एंड उसके बाद जो है नीचे आपको स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेगा how do you utilize your website and apps to generate income. तो आप जो है किस तरीके से अपनी वेबसाइट या फिर सोशल मीडिया अकाउंट यूटिलाइज करके उसे जनरेट करेंगे इनकम को, तो यहाँ पे आपको सेलेक्ट प्राइमरी में जो है ऑप्शन सेलेक्ट करना है। तो हम जो है यहाँ पे डिस्प्ले एडवर्टाइजिंग को सेलेक्ट करेंगे एंड सेकेंडरी में जो है हम यहाँ पे थर्ड पार्टी एफिलिएट नेटवर्क्स को सेलेक्ट करेंगे। एंड उसके बाद आपको ऑप्शन मिलेगा how do you usually build links, तो आपको सिंपल इस पर क्लिक करना है और यहाँ पे जो है आप अदर को सेलेक्ट कर लीजिए। एंड उसके बाद आपको ऑप्शन मिलेगा कि पर मंथ में आपकी वेबसाइट यानी कि आपके सोशल मीडिया अकाउंट पे कितने विजिटर्स आते हैं, तो आपको सेलेक्ट के ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको जो है सेलेक्ट कर लेना है कि कितने विजिटर्स आते हैं पर मंथ में, तो हम यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे। एंड उसके बाद आपको ऑप्शन मिलेगा what is your primary reason for joining the Amazon associate program, तो आप सेलेक्ट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। आपको तीन ऑप्शन यहाँ पे मिलेंगे, useful content for my site, to monetize my site, other. तो आपको यहाँ पे पैसे कमाने हैं अपने अमेजन एसोसिएट अकाउंट से, तो आपको टू मोनेटाइज my site के ऑप्शन पे क्लिक करना है। एंड उसके बाद आपको पूछा जाएगा how did you hear about us, तो आपने कहाँ से सुना, आपको सिंपल इस पर क्लिक करना है और यहाँ पे जो है आप ऑनलाइन सर्च के ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिए। एंड उसके बाद आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करना है, आपको यहाँ पे एक कैप्चा कोड देखने को मिलेगा, ये captcha code same to same आपको नीचे बॉक्स में एंटर कर देना है।
एंड उसके बाद आपको नीचे you agree to the terms and condition को एक्सेप्ट करना है एंड उसके बाद फिनिश के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। सो दोस्तों, जैसे ही आपका यहाँ पे अमेजन एसोसिएट अकाउंट क्रिएट हो जाता है तो 24 आवर्स के अंदर जो है आपको यहाँ पे फुल एक्सेस मिल जाता है। उसके बाद जो है आप अमेजन पे एफिलिएट करना स्टार्ट कर सकते हैं। एंड दोस्तों, उसी के साथ यहाँ पे आपको एक नोट देखने को मिल जाता है, यानी कि आपको 180 डेज़ में यहाँ पे थ्री सेल्स क्वालिफाइड कंप्लीट करनी होगी। अगर आप नहीं करते हैं 180 डेज़ में थ्री सेल्स जनरेट नहीं करते हैं तो आपका अकाउंट जो है वो ऑटोमेटिकली क्लोज हो जाएगा। एंड 180 डेज़ के बाद जब आपका अकाउंट क्लोज हो जाएगा उसके बाद आप फिर से अपना अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं उसी ईमेल आईडी या फिर फ़ोन नंबर से। तो दोस्तों, यहाँ पे जो है आपको नेक्स्ट ऑप्शन मिलेगा enter your payment and tax information, यानी कि आपकी जो भी इनकम जनरेट होगी वो आप जिस भी अकाउंट में अपने बैंक अकाउंट में लेना चाहेंगे वो डिटेल्स जो है वो आपको यहाँ पे एंटर करनी है। तो वो हम आपको आगे बताने वाले हैं। तो हम यहाँ पे लेटर के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। जैसे ही हम लेटर के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो हमारे सामने अमेजन एसोसिएट का होम पेज इस तरीके का देखने को मिल जाएगा। दोस्तों, यहाँ पे जो भी आपकी सेल्स आएंगी वो आपको यहाँ पे अर्निंग्स ओवरव्यू में ग्राफ देखने को मिल जाएगा and summary of the month में आपको यहाँ पे total items shipped, total earning, total ordered items, click conversion देखने को मिल जाएगी। सो दोस्तों, यहाँ पे आपको बहुत सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं। आप थ्री लाइंस पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे आपको dashboard, earning report, account setting, payment history, banners, link to any page और भी कई सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं। सो दोस्तों, अगर आप अमेजन एसोसिएट का पेज जो है वो डेस्कटॉप साइट में देखना चाहते हैं तो सिंपल आपको थ्री डॉट्स पे क्लिक करना है और डेस्कटॉप साइट के बॉक्स के आगे क्लिक करना है। तो आपको अमेजन का एसोसिएट पेज इस तरीके का देखने को मिल जाएगा। आपको यहाँ पे कुछ प्रोडक्ट्स भी देखने को मिल जाएंगे। तो दोस्तों, यहाँ पे जो है आपको अपनी पेमेंट डिटेल्स भी ज़रूर से ऐड कर लेनी है, जिससे कि जैसे ही आपकी अर्निंग जो है वो वन थाउजेंड रुपीज़ कंप्लीट होगी तो आपकी डायरेक्ट वो जो है वो बैंक अकाउंट में क्रेडिट कर दी जाती है अमेजन की तरफ से। तो दोस्तों, यहाँ पे जो है पेमेंट डिटेल्स एंटर करने से पहले मैं आपको यहाँ पे बताना चाहता हूँ कि किस तरीके से जो है आप यहाँ पे अमेजन के किसी भी प्रोडक्ट का एफिलिएट लिंक जो है वो जनरेट करेंगे एंड उसे जो है आप कहाँ कहाँ पे शेयर कर सकते हैं। तो अमेजन का एफिलिएट लिंक जनरेट करने के लिए आपको सिंपल थ्री डॉट्स पे क्लिक करना है, न्यू टैब को ओपन करना है और यहाँ पे जो है आपको गूगल में सर्च करना है अमेजन डॉट इन और आपके सामने अमेजन की साइट ओपन हो जाएगी। अब आपको यहाँ पे थ्री डॉट्स पे क्लिक करना है एंड उसके बाद आपको डेस्कटॉप साइट पे क्लिक करना है एंड उसके बाद जो है अब आपको यहाँ पे आपके अमेजन के होम पेज के ऊपर यहाँ पे आपको अमेजन एसोसिएट साइट स्ट्राइप देखने को मिल जाएगा। दोस्तों, आप यहाँ पे देख सकते हैं कि हमें अमेजन एसोसिएट साइट स्ट्राइप देखने को मिल रहा है। अब आपको अमेजन के किसी भी प्रोडक्ट का एफिलिएट लिंक जनरेट करने के लिए आपको उस प्रोडक्ट को यहाँ पे सर्च कर लेना है। जैसे कि हम यहाँ पे सर्च कर लेते हैं मोबाइल फ़ोन्स।
सो, हमारे सामने यहाँ पे बहुत सारे मोबाइल फ़ोन्स आ चुके हैं। सो, जो भी प्रोडक्ट आप यहाँ पे एफिलिएट करना चाहते हैं, सिंपल आपको उस प्रोडक्ट के टाइटल पे जो है लॉन्ग प्रेस करके रखना है। जैसे ही आप लॉन्ग प्रेस करके रखेंगे आपको यहाँ पे ऑप्शन मिलेगा कॉपी लिंक एड्रेस का। आपको सिंपल आपको सिंपल कॉपी लिंक एड्रेस के ऑप्शन पे क्लिक करना है एंड उसके बाद आपको यहाँ पे ऊपर गेट लिंक का ऑप्शन मिलेगा। सिंपल आपको टेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करना है एंड उसी के साथ अगर आपकी वेबसाइट है तो आप अपनी वेबसाइट में भी जो है अमेज़न के लिंक्स जो है वो दे सकते हैं। दोस्तों इस तरीके से जो है आप अमेज़न के किसी भी प्रोडक्ट का एफिलिएट लिंक जनरेट कर सकते हैं और प्रमोट करके पैसे अर्न कर सकते हैं। तो दोस्तों जो भी आप यहाँ पे अर्निंग करेंगे तो वो आपके बैंक अकाउंट में किस तरीके से आएगी, तो उसके लिए जो है आपको यहाँ पे एक ऑप्शन देखने को मिलेगा पेमेंट इन्फॉर्मेशन का। तो सिंपल जो है आपको पेमेंट इन्फॉर्मेशन के ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे आपका पासवर्ड पूछा जाएगा साइन इन करने के लिए। तो सिंपल आपको यहाँ पे साइन इन करने के लिए अपना पासवर्ड जो है वो एंटर करना है एंड उसके बाद साइन इन के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। और साइन इन होते ही आपको यहाँ पे पेज देखने को मिलेगा योर पेमेंट मेथड का। यहाँ पे आपको पे बी वाई एन ई एफ टी को सेलेक्ट करना है एंड उसके बाद जो है यहाँ पे आपको बैंक लोकेशन में जो है अपनी कंट्री को सेलेक्ट कर लेना है एंड उसके बाद जो है आपको यहाँ पे बैंक करेंसी देखने को मिलेगी, तो आपको यहाँ पे अपनी इंडियन रूपी को सेलेक्ट करना है एंड उसके बाद जो भी आपके बैंक अकाउंट में आपका नेम है वो आपको नेम यहाँ पे अपना एंटर करना है। नेक्स्ट आपको यहाँ पे अपना बैंक अकाउंट नंबर एंटर करना है। उसके बाद कंफर्म करना है, बैंक अकाउंट नंबर एंटर करना है। उसके बाद आपको अपने बैंक का नेम नीचे एंटर करना है एंड उसके बाद आपको अपने बैंक का आईएफएससी कोड एंटर करना है जो कि आपकी पासबुक पे आपको मिल जाएगा। ये सारी डिटेल्स एंटर करने के बाद आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करना है और नीचे आपको फॉर यूएस टैक्स पर्पस में इस ऑप्शन को नो ही रहने देना है एंड उसके बाद आपको सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। सो आपकी पेमेंट इन्फॉर्मेशन यहाँ पे सक्सेसफुली अपडेट हो जाएगी। अब जैसे ही आपकी अमेजन एसोसिएट अकाउंट में आपकी वन थाउजेंड रुपीज़ अर्निंग हो जाएगी तो वो डायरेक्टली आपके बैंक अकाउंट में आपको ट्रांसफ़र कर दी जाएगी अमेजन की तरफ से।
दोस्तों इस तरीके से अमेज़न का एफिलिएट प्रोग्राम आप ज्वाइन कर सकते हैं और विदाउट इन्वेस्टमेंट आज ही ऑनलाइन पैसे कमाना स्टार्ट कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को ज़रूर से लाइक कर दीजिएगा और आगे भी मैं आपको बहुत सारे तरीके बताने वाला हूँ ऑनलाइन पैसे कमाने के। तो अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस कर लीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, thank you.